सो ये वीडियो उन बच्चों के लिए जिन्होंने न्यूली test series ज्वाइन की है। जैसे ही आप test series पे क्लिक करते हो ना, अपने टेस्ट आइकन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे चैप्टर्स दिख जाएँगे किन किन के टेस्ट अभी अवेलेबल हैं आपको। सबसे पहले मैंने जैसे सजेस्ट किया है ना, आप चैप्टर वाइज टेस्ट दोगे तो आपका जो लिविंग वर्ल्ड है, अगर आप वहाँ से स्टार्ट करना चाहते हो तो आप वहाँ से स्टार्ट करोगे। फिजिक्स केमिस्ट्री में भी सेम आप, आप फर्स्ट चैप्टर से ही स्टार्ट करना, मतलब चैप्टर वाइज। जैसे यहाँ पे लिविंग वर्ल्ड का टेस्ट आप ओपन करोगे तो वहाँ पे ऐसा देखना कि जब आपके इंटरनेट कनेक्शन अच्छा हो, ठीक है, क्योंकि फिर अगर बीच में अटक गया तो टाइमिंग की प्रॉब्लम हो जाएगी। जैसे यहाँ पे इंस्ट्रक्शन में आपको ड्यूरेशन पता चल जाएगी, थर्टी क्वेश्चन है तो थर्टी मिनट्स मिलेंगे, वैसी उसकी मार्किंग होगी। जैसे ही फर्स्ट क्वेश्चन आता है, आप यहाँ पे इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस पे देख रहे होंगे सबसे पहले कि आपका जो label of herbarium seed does not carry name of collector हो गया, आपने उसका आंसर दिया तो नेक्स्ट करने के लिए आंसर के बाद यहाँ पे तो क्वेश्चन नंबर टू दिखा रहा है, आपको स्क्रॉल करके सेकंड क्वेश्चन पे जाना है और साइड में ऊपर आपको आंसर वन बाई थर्टी दिख रहा होगा, वहाँ पे आपको बताता रहेगा कि आपने कितने आंसर दे दिए हैं क्वेश्चंस के। अगर आपने जैसे यहाँ पे जो, अ, क्वेश्चन है आपका इंक्रीज द एरिया ऑब्जर्वेशन, इसका टिक लगाया, उसके बाद नीचे क्वेश्चन नंबर थ्री दिख गया, आपको स्क्रॉल करना होगा थ्री क्वेश्चन के लिए। अगर आप रिव्यू के लिए छोड़ना चाहते हैं तो वहाँ पे रिव्यू लेटर, लेटर का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे तो आप अगले वाले क्वेश्चन पे बढ़ सकते हैं। एम्स में भी आपका ऐसे ही होता है, रिव्यू लेटर के लिए आप कहाँ से चेक कर सकते हो, जो यहाँ पे आपको नीचे आपने आंसर लगाया उसके बाद आप नीचे जाओगे, यहाँ पे ब्लू बॉक्स में आपको डॉट डॉट दिख रहे होंगे, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो आपने बुक मार्क लगा रखे हैं उस क्वेश्चन पे अगर जाना है वापस, आप उस पर क्लिक करोगे आसानी से जा सकते हो। सेम ऐसे ही एम्स में भी होता है। उसके बाद अगर आपको सबमिट करना है पेपर अपना तो आप जल्दी सबमिट कर सकते हो। एम्स में तो आपका टू आवर्स के बाद ही अपने आप सबमिट हो जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे करेक्ट और रॉन्ग देख सकते हो, आपने कितने करेक्ट और कितने रॉन्ग किए हैं। जैसे यहाँ पे एक रॉन्ग हो गया था तो उसकी नेगेटिव मार्किंग भी हो चुकी है। और क्वेश्चन पीडीएफ अगर आपको देखना है तो वहाँ पे क्वेश्चन पीडीएफ भी अवेलेबल होगा। उसके बाद भी अगर कोई डाउट रह जाता है कि test series में आपको क्वेश्चन कैसे लगाने हैं तो आप पूछ सकते हो।